दोस्तों इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं टू की power a plus three power b is equal to seventeen और यहाँ पर दूसरी क्वेश्चन है two power a plus two minus three power b plus one is equal to five. इसको हम इक्वेशन नंबर वन नाम देते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू। हमने इन्हें सॉल्व करना है और a और b की वैल्यू फाइंड करनी है। तो कैसे करेंगे अब आप समझिए। तो यहाँ पर हम अज्यूम करेंगे कि लेट, हम मान लेंगे कि टू पावर ए जो है वो x है एंड थ्री पावर b है y। तो अब ये इक्वेशंस क्या हो गई हैं देखो, तो यहाँ पर जो इक्वेशन नंबर वन है ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर वन, तो ये हो जाएगा, देखो टू की पावर ए जो है उसकी जगह पे हम x लिखेंगे और थ्री पावर b उसकी जगह पे y लिखेंगे और ये हो गया है सेवनटीन। ठीक है, समझ गए ना आप। तो इसको हमने ये लिख दिया because to की पावर ए एक्स है और थ्री पावर बी वाई है। इसको इक्वेशन नंबर थ्री हम नाम देते हैं। अब जो इक्वेशन नंबर टू है इसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई करेंगे क्योंकि डायरेक्ट इसमें टू की पावर ए नहीं है। तो यहाँ पर जो इक्वेशन टू है वो देखो आप, तो यहाँ पर ये है two power a plus two minus three power b plus one is equal to five. अब टू पावर ए ध्यान रखना यहाँ पर क्या हो रहा है, ये टू की power a into two power two हो रहा है, क्योंकि देखो पावर यहाँ प्लस में है तो पावर प्लस में है, जब हमें इन्हें अलग करेंगे तो ये मल्टीप्लाई में आ जाएगा और यहाँ पर थ्री पावर बी ऐसे ही ये थ्री पावर वन यहाँ पर आ जाएगा। तो I hope ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। ये है फोर और ये है एक्स, ये है थ्री और ये है y is equal to five. समझ गए ना, बहुत सिंपल स्टेप्स हैं, कोई मुश्किल इसमें होना नहीं चाहिए आपको। अब हमारे पास यहाँ पर दो इक्वेशन आ गई हैं, equation number three and equation number four. अब हमने इन्हें सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, तो हम अब अगर आप देखें क्वेश्चन नंबर थ्री में आप थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये भी थ्री वाई हो जाएगा, ये भी थ्री वाई हो जाएगा। तो हम लिखेंगे कि इक्वेशन नंबर जो थ्री है उसमें थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा three x plus three y is equal to सत्रह तेया इक्यावन, फिफ्टी वन। और जो इक्वेशन नंबर फोर है उसके नीचे लिख दो is equal to five, है ना। अब आप ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि अब y के कॉफिशिएंट एक जैसे हो गए हैं, यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है। तो हमने क्या किया, इक्वेशन नंबर थ्री में थ्री का मल्टीप्लाई करके उसको प्लस कर देंगे हम इक्वेशन नंबर फोर से। तो यहाँ पर हम ये कर रहे हैं, तो यहाँ पर प्लस करेंगे, इससे कट जाएगा चार तीन seven x is equal to fifty six और यहाँ पर x आ जाएगा, सेवन को उधर लेके जाएंगे डिवाइड में तो ये सात अढ़े छप्पन आ जाएगा। ओके, और x अगर 8 है तो x क्या था हमारे पास, 2 पावर a, ये 8 हो जाएगा। तो आप जानते हैं कि 8 होता है 2 की पावर 3, तो देखो यहाँ पे 2 पावर a है, ये 2 पावर 3 है, तो हम ये कह सकते हैं कि a is equal to 3 है। अब x is equal to 8 को हम रखेंगे, इसमें रख देते हैं इक्वेशन नंबर 3 में। तो फ्रॉम इक्वेशन 3, इक्वेशन 3 में हम रखेंगे x is equal to 8, तो ये हो जाएगा 8 plus y is equal to 17 और y यहाँ पर आ जाएगा 9, है ना। अब y क्या था हमारे पास, y है 3 पावर b, तो यहाँ पर आ जाएगा 3 power b is equal to 9, 9 होता है 3 पावर 2। तो अब देखो 3 power b is equal to 3 power 2 है, तो नीचे एक जैसा है बेस, पावर इक्वल कर देंगे हम, तो यानी बी टू आ जाएगा, b is equal to है 2। तो जो हमारा फाइनल आंसर है वो हम लास्ट में लिख देंगे कि, ठीक है ना, फाइनल आंसर हम यहाँ पे लिख देंगे कि a is equal to 3, b is equal to 2 और ये हमारा है आंसर। ओके, तो आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा।